Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. देखिए, आज की क्लास में हमें पार्लियामेंट्री कमेटीज करनी है। अब पार्लियामेंट में हमने देखा इतने सारे काम होते हैं, तो एक या दो इंसान तो कर नहीं सकते, तो काम को क्या किया हुआ है, डिवाइड किया हुआ है कमेटीज बना बना के कि इस कमेटी को ये काम करना है, इस कमेटी को ये काम करना है। तो हमें देखना है कि कौन कौन सी इंपॉर्टेंट कमेटीज पार्लियामेंट के अंदर है और वो क्या क्या काम करती है, कौन कौन मेंबर्स उसके अंदर है, उसका चेयरमैन कौन होता है, ये सब बातें हमें देखनी है। अब आगे बढ़ने से पहले करंट अफेयर रफ्तार के बारे में आपको जानकारी दे दें। करंट अफेयर रफ्तार जो है वो करंट अफेयर रफ्तार पूरे जनवरी से लेके जून महीने तक की, यानी पूरे छह महीने की हेडलाइंस आपको देगा। इन टॉपिक्स की जो टॉपिक्स आपको दिखाई दे रहे हैं, मतलब कि अगर आपको क्रिस्प तैयारी करनी है, क्विक रिवीजन करनी है अपने करंट अफेयर्स की, पूरी पूरी डिटेल्स ना पढ़ के आपको हेडलाइंस चाहिए कि क्या हुआ था क्या नहीं, तो उसके लिए ये बेस्ट तरीका है तैयारी करने का। तो करंट अफेयर जो रफ्तार है वो हमारी parcham App पर आ चुकी है, आप लोग इसका आनंद उठा सकते हैं। अभी ये इंग्लिश मीडियम में है, अभी प्लान करेंगे हिंदी मीडियम के लिए या नहीं करेंगे कुछ नहीं पता, बट अभी इंग्लिश मीडियम में आप लोगों को अवेलेबल है, ठीक है। और हेडलाइंस ऐसी चीज़ है, हिंदी इंग्लिश में ज़्यादा कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। कुछ कोर्सेज चल रहे हैं, SSC जनरल अवेयरनेस का कोर्स है जिसके अंदर पूरी कंप्लीट जीए हम लोग कवर करवा रहे हैं, रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको ये मिलेगा। एक SSC इकोनॉमी का कोर्स चल रहा है और एक SSC Polity का कोर्स चल रहा है। तीनों ही कोर्सेज, या मैं कहूँगी parcham Classes के सारे कोर्सेज अभी डिस्काउंटेड रेट पर चल रहे हैं। आप लोग इनका आनंद उठा सकते हैं, आप लोग अपनी नॉलेज को एनरिच कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ने से आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कौन कौन सी कमेटीज जो है वो क्या क्या काम करती है। तो देखो, Parliamentary Committee दो तरीके की होती है। Parliamentary Committee दो तरीके की होती है। एक को कहते हैं standing committee. क्या कहा जाता है? Standing committee. Standing committee मतलब जो हर वक्त स्टैंड है, यानी हर वक्त खड़ी है आप लोगों के लिए काम करने के लिए। और एक होती है ad hoc committee. Ad hoc committee क्या होता है कि जब जरूरत हो तभी होगा, जब जरूरत हो तभी होगा, मतलब जब हमें नीड होगी हम उनको बना लेंगे, जब हमें नीड नहीं होगी हम उनको हटा देंगे। पर standing committee ऐसी होती है जो हर वक्त तैयार रहती है काम करने के लिए, ठीक है। तो कौन कौन सी standing committee है यहाँ पे आप देख रहे हो, छह तरीके की है। कौन कौन सी है यहाँ पे? सबसे पहले फाइनेंशियल कमेटी, जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन निकलते हैं। ये फर्दर फिर तीन टाइप की है, बताऊंगी। डिपार्टमेंटल standing committee 24 टाइप्स की है। Committee to inquire, committee to scrutinise and control, day to day business of the house and house keeping committee और सर्विस कमेटी, ठीक है। हाउस कीपिंग कमेटी और सर्विस कमेटी, ये छह तरीके की स्टैंडिंग और परमानेंट कमेटी है।
adhoc committee में एक तो इंक्वायरी की committee आती है और एक बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल आती है, लोकसभा स्पीकर जिसके चेयरमैन होते हैं। आपको याद हो तो जब मैं पार्लियामेंट की वर्किंग पढ़ा रही थी आप लोगों को, मैंने बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल के बारे में बताया था कि इस काउंसिल के अंदर हर पार्टी का इंसान होगा और ये एजेंडा डिसाइड कर देते हैं कि हमें इस बार इस सेशन में किन किन बिल्स पे बातें करनी है, और जैसे ही एजेंडा डिसाइड होता है इस committee को हटा दिया जाता है क्योंकि ये टेम्परेरी है, adhoc है। ठीक है, तो बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल हम कर चुके हैं, वर्किंग ऑफ पार्लियामेंट में चले जाना। इंक्वायरी पे क्वेश्चन नहीं बनते हैं, हाँ स्टैंडिंग परमानेंट committee पे क्वेश्चन बनते हैं और वहां पे भी फाइनेंशियल committee पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो हम एक एक करके सबको देखते हैं। ठीक है, अब ये जितनी भी कमेटीज हैं इनके अंदर मेंबर होंगे लोकसभा के भी और राज्यसभा के भी। एक committee है उसमें कुछ मेंबर लोकसभा के, कुछ मेंबर राज्यसभा के। लोकसभा के जो मेंबर होते हैं उनको स्पीकर नॉमिनेट करके भेजते हैं और जो राज्यसभा के मेंबर हैं उनको चेयरमैन नॉमिनेट करके भेजते हैं। कहीं कहीं इलेक्शन होता है तो कहीं कहीं नॉमिनेशन होता है। अब ये सारी जो कमेटीज हैं वो अपनी रिपोर्ट तैयार करती हैं, रिपोर्ट तैयार करके अपने अपने हाउसेज को पहुंचाती है। फिर वो हाउस देखता है कि इस बार रिपोर्ट में क्या आया। स्पीकर या चेयरमैन को रिप्रेजेंट करनी होती है इनको अपनी रिपोर्ट्स। ठीक है, हर एक सेक्रेटेरिएट होता है राज्यसभा और लोकसभा के अंदर जो ये सारे काम को मेंटेन करता है। फिर तो ये पूरी कमेटीज होती है। कौन कौन सी committee है, सबसे पहले हम finance committee पे चलते हैं। तीन तरीके की फाइनेंशियल committee है, एक है Public Account Committee, एक है Estimate Committee और Committee on Public Undertaking. ये तीनों फाइनेंशियल मैटर पे काम करेंगी, फाइनेंशियल committee कहलाती है। Public Account Committee की अगर हम बात करें तो इसके अंदर देखो सी से डिनोट कर रही हूं मैं चेयरमैन को, एल एस से डिनोट कर रही हूँ लोकसभा को और आर एस से डिनोट कर रही हूँ राज्यसभा को। तो इस चीज में कंफ्यूज नहीं होना है कि ये क्या लिखा हुआ है। ये मैंने थोड़े एब्रीविएशन या मैं कहूंगी थोड़े अल्फाबेट्स का यूज कर रखा है ताकि मेरा चार्ट अच्छा बन जाए। Public Account Committee एक फाइनेंशियल committee है, इसमें कितने मेंबर्स होते हैं? बाईस मेंबर होते हैं, लोकसभा के पंद्रह, राज्यसभा के सात। चेयरमैन हमेशा ऑपोजिशन का होगा, it is very important point. Chairman इसमें ऑपोजिशन का होगा क्योंकि फाइनेंशियल मैटर है, उसी पार्टी का रख दोगे तो वो क्यों गलतियां बताएगा, वो तो जो भी धोखाधड़ी कर रखा है वो तो उसको छुपाने की कोशिश करेगा। तो चेयरमैन जो है वो ऑपोजिशन का रखते हैं। इसमें इसमें इलेक्शन होता है, ठीक है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का मतलब लोकसभा में लोग ज्यादा हैं तो ज्यादा लोग हैं लोकसभा के, राज्यसभा में मेंबर्स कम है तो कम मेंबर राज्यसभा के हैं। फिर एक साल की इन मेंबर्स की, इन चेयरमैन की ड्यूरेशन होती है, ठीक है। उसके बाद फंक्शन क्या है, एक तो ये कैग की रिपोर्ट को ऑडिट करेंगे, जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है उसकी रिपोर्ट को ऑडिट करते हैं।
ठीक है, जो अप्रोप्रिएट अकाउंट बनता है, जो अप्रोप्रिएशन अकाउंट बजट के से कितना पैसा निकालना है नहीं निकालना है उसको एग्जामिन करते हैं। पब्लिक एक्सपेंडिचर कितना हुआ है, सरकारी खर्चा कितना हुआ है उसको देखते हैं। ठीक है, और ये कैग को मदद भी करते हैं कुछ चीजों पर, या कैग अपनी रिपोर्ट तैयार करके इनको मदद करता है कि देखो इस तरीके के फाइनेंशियल मैटर्स हैं, इस तरीके की चीजें हमें करनी चाहिए, तो कैग ये काम भी करता है। तो ये इसके फंक्शंस हैं। इसके बाद दूसरी फाइनेंशियल committee है Estimate Committee, जिसके अंदर तीस मेंबर है। लोकसभा से तीस है, राज्यसभा से एक भी नहीं है, वेरी इंपॉर्टेंट। सब लोग लोकसभा से ही है, राज्यसभा के नहीं है एक भी मेंबर। सब लोग इलेक्टेड होंगे, एक साल के लिए ड्यूरेशन होगा। चेयरमैन को स्पीकर अपॉइंट करते हैं और ये रूलिंग पार्टी का ही होगा, जो रूलिंग पार्टी है अभी बीजेपी उसी का ही होगा। ठीक है, ये काम क्या करते हैं, बजट को एस्टिमेट, बजट एस्टिमेट को एग्जामिन करते हैं। पब्लिक एक्सपेंडिचर की इकोनॉमीज के आप कैसे इकोनॉमी, कैसे आप पब्लिक एक्सपेंडिचर को कम कर सकते हो या एफिशिएंट तरीके से यूज कर सकते हो। इफेक्टिव ऑल्टरनेटिव पॉलिसी बताता है कि भाई ये काम ना करके आप ये करोगे तो ज्यादा फायदा होगा। ठीक है, money is laid out within the limits of estimate, ये देखता है कि जो पैसा दिया है वो एस्टिमेट के अकॉर्डिंग ही दिया है क्या, या फालतू पैसा चला गया है। तो ये सारी चीजें Estimate Committee का काम होता है, एस्टिमेशन करना। उसके बाद Committee on Public Undertaking, 1964 में इसको क्रिएट किया गया था कृष्णा मेनन committee के कहने पर। इसमें 22 मेंबर होते हैं, लोकसभा के 15, राज्यसभा के 7, इलेक्टेड होंगे, एक साल का ड्यूरेशन। चेयरमैन जो है वो लोकसभा स्पीकर जो है वो अपॉइंटेड करेंगे और ये चेयरमैन केवल लोकसभा का ही होगा, लोकसभा का कोई एक व्यक्ति ही यहाँ पे चेयरमैन होगा। ठीक है, उसके बाद फंक्शन क्या-क्या होते हैं, ये पब्लिक अंडरटेकिंग जो आपने पहली पढ़ी थी फाइनेंशियल committee वाली, ठीक है, फाइनेंशियल committee की जो पहली committee आपने पढ़ी थी उसके अंदर Public Account Committee, उसके अंदर क्या होता है कि कैग की रिपोर्ट को एग्जामिन तो वो भी करता है, ये भी करता है, लेकिन ये कैग की रिपोर्ट में जो पब्लिक अंडरटेकिंग जो पीएसयू होते हैं उनको एग्जामिन करता है, वो पीएसयू को एग्जामिन नहीं करेगा। पीएसयू क्या होती है, ऐसी कंपनीज जिनके अंदर majority share holder government of India हो, जिनके अंदर majority share holder government of India हो, उनको पीएसयू कहते हैं। जो आपने पहली committee पढ़ी थी, क्या नाम था आपका, Public Account Committee, ये कैग की रिपोर्ट तो एग्जामिन करेगा और ये committee, Committee on Public Undertaking भी कैग की रिपोर्ट को एग्जामिन करेगी, लेकिन वो पीएसयू को नहीं देखेंगे, ये पीएसयू को देखेंगे। ठीक है, टेक्निकलिटी पे नहीं जाएंगे, बस उनके जो, अ, जो उनके पैसे संबंधित चीजें हैं उनको देखेंगे। ठीक है, जो पैसे संबंधित चीजें हैं उनको देखेंगे। इसके बाद डिपार्टमेंटल standing committee, मतलब हमने फाइनेंशियल committee देख ली, अब डिपार्टमेंटल standing committee.
1993 से इसकी शुरुआत हुई। शुरुआत में 17 committee बनी थी, अब 24 है। 8 committee राज्यसभा के अंडर है और 16 जो है वो लोकसभा के अंडर काम कर रही है। सभी के अंदर 31 मेंबर हैं, लोकसभा से 21, राज्यसभा से 10। नॉमिनेटेड बाय प्रिजाइडिंग ऑफिसर, यहाँ इलेक्शन नहीं होगा, नॉमिनेशन होगा इन सब लोगों का। लोकसभा के 21 लोग लोकसभा के स्पीकर नॉमिनेट करेंगे, राज्यसभा के 10 लोग राज्यसभा के चेयरमैन नॉमिनेट करेंगे और एक साल का ड्यूरेशन होगा। ठीक है, ये बिल्स को एग्जामिन करते हैं, मिनिस्टर्स के ग्रांट्स देखते हैं, ये सारी चीजें इसके अंदर आ जाएंगी। इसके बाद committee टू इंक्वायर, तीसरी तरीके की committee, committee to inquire, inquiry करनी है, committee टू इंक्वायर। ये क्या है इसमें? कमेटी ऑन पिटीशन सबसे पहले लोकसभा के के 15 मेंबर, राज्यसभा के 10 मेंबर। जो भी पिटीशंस या बिल्स आए हैं जनरल इंपॉर्टेंस के, उनको देखना इसका काम है। फिर कमेटी ऑफ प्रिविलेजेस, प्रिविलेजेस ये सेमी जुडिशियल होता है नेचर ने, किसी ने प्रिविलेजेस ब्रीच तो नहीं किए, किसने अपने पावर्स का फायदा तो नहीं उठाया है। लोकसभा के 15, राज्यसभा के 10 मेंबर इसमें होते हैं। एथिक्स कमेटी, लोकसभा के 15, राज्यसभा के 10 मेंबर ये भी हैं। ये डेकोरम मेंटेन हो रहा है नहीं हो रहा पार्लियामेंट में, उसको देखते हैं। फिर उसके बाद committees to scrutinise and control, committee to scrutinise and control, जांच करनी है और कंट्रोल करना है, कुछ गड़बड़ चल रही है तो। इसमें सबसे पहली आती है कमेटी ऑन गवर्नमेंट एश्योरेंस। ये क्या करता है, जो भी प्रोमिसेस किए हैं मिनिस्ट्री ने, जो भी प्रोमिसेस किए हैं टाइम टू टाइम, हम ऐसा कर देंगे, हम वैसा कर देंगे, उसको एश्योर करता है क्या सच में वो प्रोमिसेस फुलफिल हुए हैं। लोकसभा के 15 मेंबर, राज्यसभा के 10 मेंबर हैं और इसको 1953 में कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। कमेटी ऑन सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन, ये क्या कहता है कि जो भी रूल्स बन रहे हैं, जो भी बाय रूल्स, जो भी नोटिफिकेशन जारी की जा रही है देश के अंदर, वो सारे बाय रूल्स या रूल्स या लॉज वो कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है या नहीं है। ठीक है, इस काम को देखना इनका काम होता है। लोकसभा के 15 मेंबर, राज्यसभा के भी 15 मेंबर ही होते हैं और 1953 में इसको भी कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। इसके बाद आती है आपकी committee on paper laid on table, 1975 में आई, 15 मेंबर लोकसभा के, राज्यसभा के 10 member. Committee on welfare of SC ST, 30 लोग होते हैं, लोकसभा के 20, राज्यसभा के 10। ठीक है, काम देखते हैं एससी एसटी का कितना वेलफेयर हो रहा है नहीं हो रहा है। Committee on empowerment of women 1977 में बनी, मेंबर है टोटल 30, लोकसभा के 20, राज्यसभा के 10। ये देखेंगे नेशनल कमीशन ऑन विमेन जो है उसकी रिपोर्ट को एग्जामिन करते हैं। Joint committee on office of profit, इसमें भी 15 मेंबर होते हैं, 10 मेंबर लोकसभा के, 5 राज्यसभा के, और एमपीज की जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं उनकी एलिजिबिलिटी को देखता है कि वो एलिजिबल है या नहीं है। ठीक है, तो ये सारे काम इस कमेटी के होते हैं। ये कौन सी कमेटी है? Committee to scrutinise and control. ये सारा देखो जांच कर रहे हैं, सरकार ने अपना प्रॉमिस पूरा किया क्या, एलिजिबिलिटी पूरी कर रहे हो क्या, जो भी लॉज बने हैं वो संविधान के अकॉर्डिंग बने हैं क्या, वेलफेयर एस सी एस टी का हो रहा है क्या, विमेन का वेलफेयर हो रहा है क्या। ये क्या करते हैं, ये सिर्फ स्क्रूटिनी और जांच का काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ तरीके की है committee relating to day to day business, day to day business of the house. अब इसके अंदर क्या है कि एक तो आ गई इसके अंदर बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल, ठीक है, business advisory council, rule committee. हम्म, अब बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल के अंदर क्या है, इसके अंदर देखिए लोकसभा के पंद्रह मेंबर होते हैं, लोकसभा में पंद्रह मेंबर होते हैं। ये क्या होता है, लोकसभा में अलग बन रही है, राज्यसभा में अलग बन रही है। तो लोकसभा में इसके अंदर पंद्रह मेंबर होंगे, चेयरमैन इसमें स्पीकर होंगे खुद। राज्यसभा में जब ये कमेटी बनेगी तो ग्यारह मेंबर राज्यसभा के होंगे और जो चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के वही इसके चेयरमैन भी होंगे। ये क्या करते हैं, उसके बाद नेक्स्ट क्या है, committee on private member bill and resolution. Committee on private member bill करना क्या है, जो भी सदन है, जो भी लोकसभा और राज्यसभा है, उसकी डे टू डे एक्टिविटी कैसे चल रही है, ठीक है, उसकी डे टू डे एक्टिविटी कैसे चल रही है। ये बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल वो अलग थी जो एजेंडा तैयार करती है, वो adhoc committee है। ये दूसरी है जो हर डिपार्टमेंट में बन रही है, लोकसभा में पंद्रह मेंबर की, राज्यसभा में ग्यारह मेंबर की। यहाँ पे फिर अगली कमेटी है committee on private member bill and resolution. ये देखते हैं कि डिस्कशन का टाइम कितना ले लिया गया, किस बिल पे कितनी देर बहस की गई है। ये केवल लोकसभा में बनती है और इसके चेयरमैन डिप्यूटी स्पीकर होते हैं। पंद्रह मेंबर की बनेगी लोकसभा में, राज्यसभा में नहीं बनेगी, और इसके चेयरमैन डिप्यूटी स्पीकर होंगे लोकसभा के। इसके बाद रूल्स कमेटी। रूल्स कमेटी देखता है कि जो प्रोसीजर है या बिजनेस है हाउस का वो कैसा चल रहा है, जो प्रोसीजर है हाउस का वो कैसा चल रहा है। लोकसभा के पंद्रह मेंबर होंगे, चेयरमैन इसके स्पीकर होंगे। राज्यसभा के सोलह मेंबर होंगे, चेयरमैन इसके जो राज्यसभा के चेयरमैन है यानी वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया वही। मतलब रूल कमेटी भी लोकसभा में अलग बन रही है, राज्यसभा में अलग बन रही है। लेकिन जो आपकी committee on private member bill and resolution थी वो केवल लोकसभा में बनती है, राज्यसभा में नहीं बनती। उसके बाद है committee on absence of member, कितने मेंबर एब्सेंट हुए हैं, ठीक है, कितने मेंबर कितने दिन से आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, ये भी केवल लोकसभा में होती है और पंद्रह मेंबर इनके अंदर आते हैं, ठीक है। उसके बाद हाउस कीपिंग कमेटी, इसके अंदर भाई हाउस का रख रखाव करना है। जनरल पर्पस कमेटी, ये देखता है कि कोई एक कमेटी की जुरिस्डिक्शन दूसरी कमेटी में तो नहीं चली गई है, ये काम तो finance committee का था, कहीं इसको पेपर लेड कमेटी तो नहीं कर रही है, एक तो ये काम है। जो भी लोकसभा में ये कमेटी बनेगी प्रिजाइडिंग ऑफिसर ही इसके चेयरमैन होंगे, लोकसभा के स्पीकर और राज्यसभा में चेयरमैन के चेयरमैन होंगे, ठीक है।
वाइस चेयरपर्सन का पूरा एक पैनल होता है, जितने भी मेंबर्स इसके अंदर होते हैं वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर के द्वारा ही नॉमिनेट किए जाते हैं। फिर हाउस कमेटी होती है, दोनों हाउसेज में बनेगी, लोकसभा में बारह मेंबर बनेंगे, ठीक है। लाइब्रेरी कमेटी टोटल नौ मेंबर होते हैं, लोकसभा के छह और राज्यसभा के तीन, लोकसभा के छह राज्यसभा के तीन। देखते हैं वहां की बुक्स वगैरह जो है उसका रख रखाव करते हैं। Joint committee on salary and allowances, ये क्या है, 1954 में आई थी। कितनी सैलरी किसको जा रही है, ठीक है, ये चीज देखी जाती है, कितने अलाउंसेस किसको जा रहे हैं। लोकसभा के दस मेंबर, राज्यसभा के पांच मेंबर, टोटल पंद्रह मेंबर की कमेटी होती है। फिर उसके बाद है कंसल्टेटिव कमेटी, कंसल्ट करना है, कंसल्टेटिव कमेटी। ये जो है अलग अलग मिनिस्ट्री और सेंट्रल गवर्नमेंट से अटैच्ड होती है। इसके अंदर क्या होता है, जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट होते हैं, जो state ministry of state incharge होते हैं, जो सेक्रेटरी होते हैं, वो इनके चेयरमैन होते हैं। इनफॉर्मल डिस्कशन चलती है, parliamentary अफेयर जो है वो इसको कॉन्स्टिट्यूट करता है। इसमें मैक्सिमम तीस मेंबर हो सकते हैं और मिनिमम दस मेंबर हो सकते हैं। वॉलेंट्री है ये, वॉलेंट्री है, किसी को मेंबर बनना है तो बनिए, ठीक है। और नई लोकसभा बनने के बाद ही इसको कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है, और जैसे ही लोकसभा डिसॉल्व हो जाएगी ये कमेटी भी जो है वो डिसॉल्व हो जाएगी, ठीक है। वॉलेंट्री है ये कमेटी, बनाओ तो बनाओ, ना बनाओ तो ना बनाओ। तो ये आपकी कमेटीज थी, सारा मटेरियल आपको एक ही जगह मिल जाएगा सारी कमेटीज का, ठीक है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इनमें फाइनेंशियल कमेटी है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, वहीं से क्वेश्चन सबसे ज्यादा निकलते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है, इनमें से कौन सी कमेटी एक फाइनेंशियल standing committee नहीं है, not a financial standing committee. Business advisory committee, public accounts committee, estimate committee, committee on public undertaking. आपको बताना है इनमें से कौन एक फाइनेंशियल standing committee नहीं है। आई होप आप लोग इसका आंसर सही करेंगे, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट आ जाने चाहिए। मिलते हैं अगले टॉपिक्स में अगले सेशन में। Thank you so much, take care, bye bye.